नमस्कार आप देख रहे हैं समाचेटी जाएट जन्पस संबल में बिजली विवाग की लापरवाही को लेकर 11 वर्षे किसोर जुलज गया लेकिन लापरवा बिजली विवाग अभी सुधने का नाम नहीं ले रहा है संबल के रश्परा थान चेतर के गाउं सलिमपूर का मामला सामने आया है जिसमें हाई टेंसन विदुद लाइन की चपेट में आने से 11 वर्षे किसोर गंबी रूप से जुलज गया है गाउं के मंदिर के पास खेल रहा था खेल कूद के समय अचानक जमीन से चाटफी टूचाई की जूलती हाइटेंसन लाइन की चपेट में आकर गंबी रूप से जुलज गया उसे उचार के लिए कस्पे में एक निजी अस्पताल में भरती कराया गया है जहां उसकी हालत नाजुक बनी हुई है वहीं ग्रामेर बिदुद विबाग पर आपर वाही कारूप लगा रहे हैं ग्राम्रों के अनुसार सलेंपुर में हाइटेंजन विदुद लाइन का संबंत केला देवी पीटर से पताया जा रहा है समाचेटु जैट के लिए संबल से बिजिंद्र सिंग की रिपोर्ट अब आपको जी है काम कौन साइब का सलेंपुर अधान विद्वड़ा में आता है यह पूरा मामला क्या है बच्चे का गंबिर मामला यह है सर की मतलब यह बच्चा हमारा अपना खेल कूद रहा था तो जैसे लड़के ने मतलब खेले कूदने में जैसे जंप लगा है जब तो तार्जो थे वह बहुंद भूशण बहुत नीचे थे और नीचे होने पर उसके तारों में हात लगाया लड़के आँ जब बच्चे का तार में हाथ लगा दो लिए उस समय नहीं ठीए तो बिजली से मनलों बच्चा हमारा ठकरा ने पर ये गंबीर हालत हुई हमारा ब कि यह इतना क्यों निया हो रहा है इस बेज़िदी विवाग में मदलब हम चीज को नहीं हो सकते क्यों हम कैट कर एक कौन से काम है शलेमपुर आपको पिटा कैसे गायल हुआ है हम तो बाइरा काट रहे लगातें लाइन जा रही है लगा से लांग जा रही है तो जिनने जैसे लांग लेटक रही है तो इसको हाथ लगो जैसे जाहमा आपके जो लाइन है क्यारा है जाल लेए बहुत ज्यादा नीची चार फुट के नीची को उप साड़ी तीन फुट है और बलकर मतलब जो बिजली वाग की जो लाइन चली ग्यारा जार की हाई टेंशन तो चार स्ट कर भाद आप फिर उसे सपताल लेकर आए इसपताल अधिन अब मेन लेकर आए अब ही कैसी तविदा आपके बच्चे की गंवीर हालत हैं भुट बच्दी क्पाद्फित में लापरवाई का मामरा अरा है सूंने लापरवाई का कोई देखनेवाले ने जी वाले देखत झाल